नमस्कार अस्लावालेकूम सत्स्रीका ये जूलेला मैं हूँ जी प्रेम मट्लानी और आप देख रहे हैं अलाते हादरा का प्रोग्राम किकत ये है इपतदा में आप से दर्खास्त है चैनल जरूर सब्सक्राइब करें दोस्तों आज कल जंगें तो है ये युकरेन की जंग भी चालू है हमास और इसराइल की जंग भी चालू है इस तिलसले में भी दुन्या का बहुत नुक्सान हो रहा है लेकिन इस वक्त सबसे बड़ा मसला जो है न वो पोलुशन है हर किसिम की पोलुशन एयर पोलुशन सब्सक्राइब और उस पे उसकी जो वजुहात है उसके जो असबाब है जिनकी वज़ा से ये पोलुशन बढ़ती है उसमें एक तो ये कोईलर से जो बिजली मनाई जाती है जो कोल बेस्ट एलेक्रिसिटी जनरेटर्स हैं उनकी जो एफुलुएंट है उसकी वज़ा से भी पोलुशन बढ़ती है और दूसरा प्रोंट पूरी दुनिया में ट्रांसपोर्ट जो है ना मोस्टली तेल पर होता है तो जब इस्तमाल होता है तो उसके जो एफुलुएंट है नोग्साईट इनकी वज़ा से जो है एक तो ओजो लेयर जो है ना वो खतम हो जाता है जिसक वजा से अल्ट्रा वाइलेट रेस जो है सनलाइट के वो धरती तक पहुंचते हैं और उससे कई बीमारियां पेदा होती हैं दूसरे दिन बदिन इस पोलुशन की वजा से यह ओजोन लेयर के डिपलीट होने की वजा से और ज्यादा पोलुशन की वजा से ग्लोबल वार्मिंग भी बढ़ती चली जा रही है और जिसकी वजा से कई ग्लेशर जो है वो पिगल रहे हैं और पूरी दुनिया में जगा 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 जो है सेलाब आ रहे हैं जैसे अभी 2022 में पाकिस्तान में बहुत जबर्दस सेलाब आया था कहते हैं यह सभी जो है ना यह पोलुशन की वजा से है और उसको कंट्रोल करने के लिए इमिडेटली जो है वो यह है कि जितना हो सके ट्रांस्पोर्ट सिस्टम में तेल का इस्तमाल कम किया जाए अब उसके लिए जो अल्टरनेटिव फ्यूर्स हैं उसमें अभी जैसे विजिली है विजिली पेकारें चला ही जा रही है इथैनोल है इथैनोल अल्कोहल जो है उस जो है वो जब जलती है तो इस इसका जो effluent है वो just it is water जो है और इस तरह जो है आप गैस पे गारियां चलाई जाती हैं CNG, LNG तो गैस पे भी जब ही चलाई जाती है तो उनका भी जो effluent होता है ना वो पोलिटन्ट नहीं होता तो यह जो भी की अल्टरनेट फूल्स हैं इन पे ज्यादा जोर दिया जा रहा希望 और भारत ने इस सेलसले में बहुत पेशरक्त की है और इनको इनको करेज करने के लिए अल्टरनेट फ्यूल को इनकरेज करने के लिए भारत सरकार है अपनी तरफ से कई जो है सब्सिडीज देती है जैसे अभी ब़िजली की गाडियां भारत में अभी बहुत बन रही हैं बहुत साथी कमपनिया है ताटा मोर्टर्स वाले बना रहे हैं मेंदरा यह महेंंदरा वाले बना रहे हैं आईशेर वाले बना रहे हैं स्कून्स में तो कई कंपनिया आ गई हैं यह रहे लेक्रिक्टिमू दुनिया मेंद में सबसे बड़ा बेजली कारियां बनाने वाला जो है वो है टेसला मोटर्स अमेरिका का है जिसका मालक इलॉन मस्क है आप तो जानते ही हैं तो भारत ने उससे तालुक राविता कायम किया था संपर्क किया था कि आप भारत में अपनी गाड़ियां बना हैं यह दो तीन साल पहले की बात कर रहा हूं मैं लेकिन उस वक तो उसने टका सा जवाब दे दिया उसने का कि मैं चाहता हूं कि बारत में वाटर टेस्ट करनगा यानि उसके इलेक्ट्रिक गाड़ियां बनाने का जीन मेकार खाना है वो चाहता था कि वहां से गाड़ियां इंपोर्ट हों बारत में आएं और यहां पर बिकें और अगर अच्छे नमबर पर बिखती हैं तो फिर मैं सोच सकता हूं भारत में कारखाना लगा हूं लेकिन ये बात भारत को मनजूर नहीं थी क्योंकि टोटली इंपोर्ट होती है बनी बनाई कार्ट उसके उपर सतर से लेके एक सो फीसद तक इंपोर्ट ड्यूटी लगती है तो बहुत मेंगी हो जाती है तो इसलिए टेसला ने ये सोचना छोड़ दिया अभी दो तीन महीने के भारत का वजिर आजम जनाब नरेंजर म होदी जब अमेरिका गया था जो बाइडिन से मिलने तो वहां पर वहां के जो कार्पोरेंट विक्विक्स हैं उनसे भी मिला था सभी से सुन्दर पिचाई से सत्या नादेला से और उस वकत ये इलॉन मस्क से भी मिला था टेसला का जो मालिक है इसमेंश्चिप का भी मालिक बहुत बढ़ा आदमी है तो साल पहले तो दुनिया का सबसे हमीर आदमी गिना जाता था ट्विटर भी इसके पास है जिसका उसने नाम बदल के एक्स कर दिया है खर जब नरेंदर मोधी उससे मिला और उससे ये फरमाश की कि आप भारत में विजली की गारियां बना है तो अभी क्या उनके दर्मियान बात हुई कि उसके बाद फिर जो है बहुत सारी डेवलापमेंट्स हुई हैं अब सुना जा रहा है कि हूँ सकता है उसकी गारियों को फिला थोड़ा कम ड्यूटी पे इंपोर्ड करने की इजाज़त दे दी जाए और उसके साथ साथ अभी उस किया है कि एक मैं आपको बात बता हूं कि कोई भी चीज जो बनती है न तो उसके लिए एक पूरा इको सिस्टम बनाना पड़ता है अभी जो कार बनाने वाले होते हैं वो हर चीज़ खुद नहीं बनाते दे डॉंट मेंग एवरीधिंग अंडर देर ओन रूफ जैसे कार मे वो बाइर से लेते हैं सीटिंग होते हैं वो बाइर से लेते हैं इंजिन खुद बनाते हैं उसका बड़ी खुद बनाते हैं ऐसी चीज़ें जो है अच्छा फ्यूल पंप हैं ब्रेक्स हैं गियर बॉक्स है यह ऐसी चीज़ें जो भी है यह बिजली की काड़ी है तो फिर बैटरी है बैटरी भी वह जरूरी नहीं कि वह जो कार बनाने वाला हो वह खुद बनाए तो यह जो पूरा ecosystem बनाना पड़ता है अभी conventional गारिए तो भारत में ये ecosystem बन चुका है और खाशा बन चुका है इतना है कि वह ने सिर्फ भारत को अधर कर रहे पार्ट उरिजिनल ऑडिए बागी दुनियां को भी एकषपोल हो रहा है इसी तरह की गार्यों के लिए भी यहां पर एक अच्छा क Sound को सिस्टमढ़ चुका है और वह जो की गार्यों में तेसला वालों के लिए भारत में बनाते हैं और एक दो-चार कंपनिया हैं मैं उनके आपको नाम गवाता हूं गार्दियानों ट्रास्मीशन ये गियर वाक्स मनाते हैं सोना कॉंस्टा ये स्टेरिंग ये वगरा ये ऐसे चीज़ें बनाते हैं भारत फोर्ज जो है फोर्जिंग जो है उनके और टाटा वाले अपने आटो कंपोनें मैं बता हूं इस वकत हिंदुस्तान में बिजली की गा बाड़ी नेक्स हों तो बहुत जबर्दस भिक रही है और टाइगोर है ऐसी कई गाड़िया उनों ने मतलब इंट्रोडिश की हैं अब टेसला वालों के लिए भी वो सब ये जो आटो कंपोनेंट बना रहे हैं और वो लोग अभी हिंदुस्तान में भी बेच रहे हैं और ह खाली टेसला के लिए 2022 में भारत ने उसके जो आटो कंपोनेंट वेचे भारत एक्सपोर्ट किये एक बिलियन डालर का और ये 2022 की बात करा हूं इंशाला 2030 में ये डवर हो जाएगा दो बिलियन डालर और जैसे ही टेसला का अपना का खाना भारत में काम शुरू कर देगा तो फिर तो इनकी जो मैनिफिक्ट्रिंग है अटो कंपोनेंट्स की उसमें और ज्यादा तेजी आ जाएगी इन अलफाज के साथ मैं आज का प्रोग्राम फत्म करने की आपसे जाज़त चाहता हूं लेकिन विदाई लेने से पहले एक मरतबा फिर आपसे मेरी दर्खासत है जिसकिसी साथ या साहबा ने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अजरह करम इसको जल से जल सब्सक्राइब करें प्रोग्राम को लाइक करें शेयर करें और गंटी या बटन दबाना नम भूलें बहुत बहुत शुकरिया खुदाहाफिस